नमस्कार दोस्तों मैं डाक्टर रोहिक कुमार आपका हर्थिक स्वावत करता हूँ अपने सी यूट्यूब चैनल में आज हम बात करेंगे हीट वेव गर्मी की लहर और लू से होने वाली समस्याओं के बारे में और कैसे हमको गर्मी में बचना चाहिए और बेस्ट जो आपके सिम्टम्स के हिसाब से आपको हीट वेव से होने वाली समस्याओं से छुटकार दिलाती है मई और जून के महिनों में गर्मी चरम सीमा पर पहुँच जाती है और लू की चपेट से बचना मुश्किल हो जाता है गर्मी में धोप और लू के अलावा गंदगी और गलत खानपान से भी कई लोग बिमार होते हैं कई राजियों में भीशन गर्मी का कहर जारी है इस गर्मी के चलते लोगों का बुरा हाल हो रखा है हर दिन पारा एक नई उचाई पर पहुँच रहा है इसी के साथ गर्मी में होने वाली बिमारियों ने भी दस तक दे दी है लू लगना या हीट स्ट्रोक ऐसी स्थिती है जिसका तुरंत इलाज ना कराय जाए तो व्यक्ति की मौज भी हो सकती है कुछ साफधानिया बरतने से इस मौसम की मार से बचा जा सकता है अब हम आपको गर्मी से बचे रहने की कुछ टिप्स बताते हैं सबसे पहला है लंबे समय तक बाहर धूप में रहने से बचें अगर कोई जरूरी काम हो कभी बाहर निकले और छटरी टोपी और ठंडा पानी साथ लेके मिटले खाने में सवच्चता का ध्यान रखें बाहर का तला बुना और खुले में बनाई गई कोई भी खाने की चीज से बचें चोकि इस मौसम में साफ सफाई पर बहुत ध्यान देने की जवरत होती है ऐसे मौसम में दोसे खान पान से बचना चाहिए अगला है लिक्विट चीजों का ज़्यादा सेवन करें जितना ज़्यादा हो सके उतना लिक्विट डाइट का प्रियोग करें जैसे नीबू पानी, गन्ने का रस, आदी इस चीज का ध्यान दें कि ये सब थंड़ा हो बरसीला नहीं क्योंकि ऐसे अगर होगा तो दूसरी स्वास्त समस्याएं हो सकती हैं इस गर्मी में मौसमी फलों का जैसे खर्बूज, तर्बूज, आम, ककड़ी का सेवन जरूर करें गर्मी में अधिक खाना खाने से परहेज करें इससे अच्छा आप अपने दिन की शुरुवात मीठे और रसीले फल से कर सकते हैं जिसमें चीकू, खर्बूज और संत्रा एक अच्छा विकलत है प्याज और खीरा सलाथ के तोर पर जरूर खाएं तोकि इसमें पर्याप्न मात्रा में पानी पाया जाता है गर्मी में बाहर निकलें तो अधिक डार्क रंग के और टाइट कपड़े ना पहने इससे पसीना अधिक आता है डार्क रंग के कपड़ों में गर्मी अधिक लगती है बेतर है कि आप धीले ढाले और काटन के कपड़े पहने इसकाई ब्लू, वाइट कलर, लाइट पिंक आधी कलर बेस्ट होंगे इन दिनों पहनने के लिए क्योंकि इन में गर्मी अधिक नहीं लगती है गर्मी में बहुत अधिक तेल और मसालेदार भोजन करने से बचें साथ ही बाहर ठेले पर मिलने वाले फूर आइटम्स का सेवन भी ना करें क्योंकि इससे food poisoning भी हो सकती है ऐसा इसी ही है क्योंकि देड तक रख्था भोजन जल्दी खराब हो जाता है घर का बना फ्रेस खाना खाएं साथ ही डाइट में मौसमी सबजियों और फलो को खुब शामी करें अब बात करते हैं हम best homeopathic medicines की जो धूपी गर्मी या लू से हमको बचाती है सबसे पहले दवाई है gelcimium 200 जो भी इंसान गर्मी जरा सी भी बरदाश ना कर पाए और उसको धूप में निकलते ही दिककर शुरू हो जाए तो अस इंसान को ये दवाई दी जाती है धूप में निकलने से पहले जिससे धूप का side effect ना पड़े बोडि पे जलcimium 200 अगली दवाई है glow 9 200 ये दवाई का symptom है अगर धूप में जाने के बाद रोगी को तेज बुखार आ जाए या बेहोशी की हालत हो जाए धूप के कारण तब ये दवाई दे सकते हैं धूप में जाने के बाद सर्व भूनने लगे तब ये दवाई देना है glow 9 200 अगली दवाई है नेट्रमियोर 200 ये बहुत अच्छी दवाई है सन स्ट्रोक की और अगर सरदर्द स्टार्ट हो गया हो धूप में जाने से तब ये दवाई सोच सकते हैं नेट्रमियोर 200 अगर धूप में जाने से पूरे सरीर में खुजली स्टार्ट हो जाती है तब 55 दवाई देना है साथ साथ नारियल तेल भी हलका सा लगाना है जहां भी इचिंग हो गई हो अगर गर्मियों में दस्ट लग जाएं तब गंबोजिया 200 देना है अगर गर्मियों की वज़े से दस्ट लगने लगें तब गंबोजिया 200 दे सकते हैं अगर गर्मियों में food poisoning हो गई हो तब 10 स्टार्ट हो जाए food poisoning के कारण तब arsenic 30 देना है अगर food poisoning हो गई हो डायरिया खुब ज़्यादा हो रहा हो तब अगर गर्मी से आने के बाद उल्टी और सरदर्द हो रहा हो रोगी को तब इपिका 200 या ब्राइनिया 30 दे सकते हैं अगर रोगी को खुल्टी होने लगी हो गर्मी से आने के बाद से पिका 200 या प्राइनिया 30 आई होप आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो अगर आपको कोई भी confusion हो तो बताय गए नंबर पे संफर्क कर सकते हैं हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए